हेलो गाइस, आज की वीडियो में shahi paneer कैसे बनता है ये मैं आपको दिखाऊंगी। वैसे आपने काफ़ी वीडियो देखी होंगी, बट आपने इस टाइप की आज तक वीडियो नहीं देखी होगी, क्योंकि ये जो रेसिपी है ये original shahi paneer की रेसिपी है। इसे बनाने के लिए आपको वीडियो के लास्ट एंड तक बने रहना है। shahi paneer बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए, 50 ग्राम मखाने, 50 ग्राम किशमिश, 50 ग्राम काजू, 50 ग्राम खोया, 50 ग्राम नारियल का बुरादा, एक फुल क्रीम मिल्क यानी कि एक फुल क्रीम कप मिल्क और टमाटर 300 ग्राम, अनियन 400 ग्राम यहाँ पर आपको लेने हैं। इसमें किसी प्रकार का खड़ा मसाला यूज नहीं होगा। अगर यहाँ पर यूज होगा तो 1 से 2 चम्मच पनीर मसाला यूज होगा। shahi paneer बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में आप घी या रिफाइंड ऑयल ले लेंगे। आप इसकी जगह बटर का भी यूज कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल का यूज कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने 3 से 4 बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल ले लिया है, जिसे जैसे ही ये गर्म हो गया उसमें 1 टेबल स्पून यहाँ पर जीरा डाल दिया है। साथ ही मैंने इसमें अनियन का पेस्ट डाल दिया है। गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसमें मैं मसाले ऐड करूँगी, जैसे हल्दी और लाल मिर्च का पाउडर इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर हल्दी मैं हल्के से कलर के अकॉर्डिंग हाफ स्पून ले रही हूँ और रेड चिली पाउडर मैं 1 स्पून ले रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सभी मसाले अच्छे से भुन जाएंगे, फिर इसमें हम टोमेटो प्यूरी ऐड करेंगे। इसे भी हम 2 से 5 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। टोमेटो प्यूरी मैंने यहाँ पर 3 से 4 टमाटर की बनाई है। साथ ही उसमें 4 से 5 मैंने लहसुन की कलियाँ और साथ ही 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 2 से 3 हरी मिर्च मिलाकर बनाया है और एक चलनी से मैंने इसे छान लिया है। अब टमाटर की ग्रेवी भी अच्छी तरीके से पक गई है। अब इसमें मैं सभी ड्राई फ्रूट्स जैसे काजू, मखाने और किशमिश मिला दूंगी। साथ ही इसमें मैं 1 कप फुल क्रीम मिल्क भी इसमें ऐड करूंगी और जल्दी जल्दी हम ऐसे चलाएंगे जिससे कि हमारी दूध जो है वो फटे ना। भी अच्छे से मिलाएंगे। आपको जितनी ग्रेवी रखना है उसके अकॉर्डिंग एक बर्तन में गर्म पानी अलग से गर्म कर लें और उसे बाद में इसमें ऐड करें, जितनी आपको थिकनेस चाहिए उसके अकॉर्डिंग। अब उसके बाद मैं इसमें नारियल का बुरादा मिलाकर इसमें थोड़ी देर बाद हम खोया मिला देंगे। खोया मिलाकर भी इसे 1 से 2 मिनट हमें भूनना है। फिर उसके बाद हम पानी को ऐड कर देंगे।
अब मैं ये पनीर को अपने मनचाहा शेप देकर इन्हें कट कर लूँगी। सबसे लास्ट में इसमें मैं पनीर डाल दूँगी। साथ ही 1 से 2 स्पून यहाँ पर कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डालना है। साथ ही आप इसमें पनीर मसाला भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं पनीर मसाला 1 से 2 चम्मच यूज कर रही हूँ। यहाँ वैसे मैं होममेड मसाले ही यूज करती हूँ, मैं कोई भी बाहर का कलर यूज या किसी प्रकार के मसाले यूज नहीं करती हूँ। तो अगर आप बाहर का मसाले यूज़ करते हो तो आप इसमें कलर के लिए देगी मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इसी तरीके से मेरी वीडियोस को देखते रहें, लाइक करते रहें और कमेंट्स करते रहें और मुझे बताते रहें आपको वो सब मेरी सबसे अच्छी रेसिपी अब तक की कौन सी लगी। और आप अगर कोई रेसिपी या कोई डिश बनवाना चाहते हैं मुझसे तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताएं, मैं उसे अपने तरीके से बनाकर दिखाऊंगी। shahi paneer की यह रेसिपी मेरी फ्रेंड जो होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर रही थी उसने मुझे ये लाकर दी थी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही मेरी वीडियोस को आप प्यार देते रहें। दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। यहाँ मैं shahi paneer को नान के साथ सर्व कर रही हूँ। नान जो मैंने बनाए हैं वो वीट फ्लोर से बनाए हैं, बिल्कुल होममेड तरीके से, जैसे मैं बनाती हूँ अक्सर।